दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण घास के बारे में जानकारी लेकर आई हूँ। इसे तीन पत्ती कहा जाता है, साथ ही साथ इसे खट्टी बटी भी कहा जाता है। पेट की बीमारियों को दूर करने के लिए प्राचीन समय से ही इसका इस्तेमाल किया आता जा रहा है। इसे चांगेरी भी कहा जाता है। छोटे छोटे पत्ते वाली ये जो चांगेरी होती है, इसका आयुर्वेद में बहुत महत्व है। औषधियों का भंडार है ये चांगेरी की पत्ती। ये तीन पत्ती आप देख रहे हैं, एक साथ इसकी तीन पत्ती उगती है। बहुत आसानी से किसी भी नमी वाले स्थान पर लग जाती है। तो आयुर्वेद में महत्व रखने वाली ये तीन पत्ती चांगेरी खट्टी बटी आज मैं बताऊंगी इसके अनगिनत फायदे के बारे में। इसे पीस कर आप इसका लेप लगाएंगे ना तो त्वचा संबंधित सभी बीमारियां दूर होती हैं। चर्म रोग, दांत, खाज, खुजली की परेशानी को दूर करता है इसकी पत्तियों का लेप। कोई घाव है, पुराने से पुराना घाव भी ठीक हो जाता है चांगेरी की पत्ती का रस लगाने से या इसकी पत्तियों का पेस्ट लगाने से। शरीर में कहीं मस्सा हो गया है, मस्से के ऊपर आप चार पाँच दिन लगातार इसे लगाइए, मस्सा गल जाएगा। ये इतनी औषधि गुणों से भरपूर है दोस्तों। आज मैं एक एक करके इसके सारे फायदे बताने वाली हूँ। पेट से जुड़ी हुई किन बीमारियों में किस तरह से सेवन करना है। तो मेरे यहाँ भी गमले में लगा, लगी हुई है, ये अपने आप ही लग जाती है। वैसे तो ये पूरे बारह महीने ही लगी रहती है, परंतु बारिश के मौसम में और तेज़ी से लगती है। मेरे घर पर भी जो गमले हैं ना, उसमें अपने आप लग जाती है। कई बार हम लोग इसे घास फूस समझकर उखाड़ कर फेंक देते हैं, परंतु आज से आप इसका औषधि प्रयोग जानेंगे, इसका औषधि महत्व जानेंगे, तो इस चांगेरी को आप, खट्टी बटी को आप या खट्टी मीठी इस पत्ती को कभी नहीं फेंकेंगे। ये इसकी फलियां हैं, देखिए ध्यान से देखिए, इस तरह से छोटी छोटी फलियां होती हैं जिसमें इसके बीज होते हैं, सीड्स होते हैं। वैसे तो ये अपने आप ही लग जाती है। प्रकृति का आप बोल सकते हैं दोस्तों, हमारे देश में बहुत सारी जड़ी बूटियों का खजाना है भारतवर्ष जो होता है दोस्तों। बहुत सारे अनमोल जड़ी बूटियां पाई जाती हैं, परंतु इनका प्रयोग हमें नहीं पता रहता। आज मैं इसी वनस्पति के एक एक चमत्कारिक गुणों के बारे में आपको बता रही हूँ। सबसे पहले मैंने इस पत्तियों को अच्छी तरह से धो लिया है। इसका जो स्टेम है, जड़ है, वैसे जड़ का भी बहुत उपयोग है। जड़ का भी उपयोग कई बीमारियों को, पेट से जुड़ी हुई बहुत सी बीमारियों को दूर करने में किया जाता है। तो, तो इसे आप मामूली सी घास बिल्कुल भी ना समझिएगा दोस्तों। ये जो जड़ी बूटी है इसमें तीन पत्ते होते हैं, तीन तीन का पत्र होता है, पत्ते तीन पत्ते एक साथ लगे रहते हैं। संस्कृत में इसे अम्ल पत्रिका भी कहा जाता है।
और स्वाद में ये खट्टी मीठी होती है। गाँव के लोग तो ऐसे ही तोड़ कर खाते हैं। इसकी भाजी बनाई जाती है दोस्तों गाँव में। मैंने भी इसकी भाजी बनाई है। इसके धोकर पत्तियों को बारीक काट कर इसकी भाजी, इसके खेत भी लगाए जाते हैं दोस्तों गाँव में तो। खट्टी मीठी और इसको चटनी में भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं। जो हरे धनिए की हम लोग चटनी बनाते हैं ना, इसमें भी चांगेरी की कुछ पत्तियों को डाला जाता है तो चटनी का स्वाद भी बढ़ता है, साथ ही साथ इसके औषधि गुण भी हमें मिलते हैं। तो पूरे भारतवर्ष में पैदा होने वाली ये चांगेरी की पत्ती जो है, ये ये पौधा जो है, वनस्पति जो है, ये पूरे वर्ष भर हमें मिलती है। हमारे घर के आसपास सड़कों में, खुले मैदानी इलाकों में, नमी वाले स्थान पर खाली पड़ी ज़मीन पर ये घास अपने आप ही लग जाती है। तो आप इसकी चटनी बनाकर खाएं, सब्ज़ी बनाकर खाएं या इसका 10 एम एल रस ले सकते हैं। 10 एम एल रस लेने से पेट से जुड़ी हुई सारी बीमारी दूर होती। पेट के कीड़े की परेशानी हो या कब्ज़ या डाइजेशन की परेशानी हो, इस तरह से इसके पेस्ट को दांत खाज खुजली चर्म रोग के संक्रमण पर भी लगा सकते हैं। चांगेरी की जो पौधा होता है, घास जो होती है, इसमें पीले रंग के पुष्प उगते हैं। कभी-कभी या कहीं-कहीं गुलाबी रंग के भी पुष्प इसमें लगते हैं। एंटीसेप्टिक एंटीफंगल प्रॉपर्टी होने के कारण इसमें हीलिंग गुण होता है, घाव को भरने की क्षमता होती है। पत्तों को मसल कर नहीं पीस पाते ना, चार पत्तियों को लीजिए, हाथों से मसलिए और किसी भी चर्म रोग पर लगा लीजिए, आप देखेंगे आपको इतना फ़ायदा मिलेगा। हड्डियों में दर्द है, घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, इसकी पत्तियों को पीसकर उसका गाढ़ा लेप ले लीजिए या उसका रस ले लीजिए। थोड़ा सा सरसों के तेल से मालिश करने से कमर का दर्द, हड्डियों का दर्द बिल्कुल ठीक होता है। एक चम्मच इसका रस गर्म पानी के साथ लीजिए या सादे पानी के साथ लेने से बवासीर की परेशानी भी दूर होती है, कब्ज की समस्या दूर होती है, मुंह की बदबू को दूर करता है इसकी पत्तियों का सेवन। बहुत से लोग इसे चबा चबा कर ऐसे ही खाते हैं, ये बहुत स्वादिष्ट लगती है। दांतों की कमजोरी से परेशान हैं तो चांगेरी की पत्तियों को चबाएं। माउथ फ्रेशनर की तरह काम करती है, बैड स्मेल को दूर करती है और साथ ही साथ हमारे दांतों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आप पानी में डालकर पी लीजिए या एक चम्मच इसका रस लेकर ऊपर से पानी पी सकते हैं या पानी में मिक्स करके भी आप इसे ले सकते हैं। हमारे पेट में किसी तरह का इन्फेक्शन है, इंटेस्टाइन में किसी तरह का इन्फेक्शन है तो उस संक्रमण को दूर करता है इसकी ताज़ी पत्तियों का रस। एक चम्मच से ज़्यादा इसका रस नहीं लेना, बच्चों को भी आप इसका रस दे सकते हैं। इसके पेस्ट में सरसों तेल डालकर आप घुटने की मालिश करेंगे ना, आपको ज्वाइंट पेन, गठिया, अर्थराइटिस से, हड्डियों के दर्द से भी आराम मिलेगा। गांव में लोग क्या करते हैं दोस्तों, इसकी पत्तियों को सुखाकर इसका चूर्ण बना लेते हैं और इसके चूर्ण को भी घाव में लगाते हैं तो घाव जल्दी भर जाता है। मालिश करें, पुराने से पुराना आपका हड्डियों का दर्द बिल्कुल ठीक होगा। इसकी पत्तियों को सुखाकर उसके पाउडर से मंजन करने से दांत मजबूत होते हैं, मुंह के सारे रोग दूर होते हैं। मसूड़ों की सूजन या मसूड़ों से खून आता है तब भी आप इसके पेस्ट से या इसके पाउडर से मालिश करें। आप चाहें तो इसकी पत्तियों को अच्छी तरह से धो लीजिए, एक गिलास पानी में डालकर उबालकर इसका काढ़ा बनाकर भी ले सकते हैं। चेहरे की सुंदरता के लिए भी इसके रस को चंदन पाउडर के साथ मिलाकर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर होते हैं, मुहासे, एक्ने, फोड़े फुंसी की समस्या दूर होती है। क्योंकि ये जो पत्तियां होती हैं एंटी फंगल और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी से भरपूर होती हैं। इसका लेप चेहरे पर लगाइए, चेहरे पर सुंदरता आएगी, झुर्रियाँ नहीं आएंगी। साथ ही शरीर में कहीं सूजन है तो इसके पोटली बनाकर इसके पत्तों को गर्म करके सेकने से सूजन उतर जाती है। पीरियड्स के समय भी होने वाले दर्द से राहत दिलाती है चांगेरी की पत्तियाँ। मैं जब भी चटनी बनाती हूँ तो इसकी कुछ पत्तियों को हरे धनिए की चटनी में मिलाती हूँ। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।